आज का फर्स्ट प्रश्न है, एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? शून्य, अति लघु, अति बृहद, अनंत। जब आदर्श एमीटर जब कहेगा तो इसका प्रतिरोध या शून्य हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर वहीं पूछता एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्या होता है तो वह अनंत होता है, याद रखिएगा। जब वोल्ट मीटर पूछेगा तो अनंत हो जाएगा और जब आदर्श एमीटर पूछेगा तो शून्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका अगर पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल ही फ्री में ही। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रतिघात का मात्रक क्या होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है कि प्रतिघात का मात्रक क्या होता है? ओम, एम्पियर, फैराडे, वोल्ट। तो सबसे पहले बताना चाहते हैं प्रतिघात का जो मात्रक होता है वह ओम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो एम्पियर होता है वह धारा का मात्रक होता है और फैराड जो होता है यह धारिता का मात्रक होता है। और बात करें वोल्ट की तो वोल्ट यह होता है विभव तथा विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है कि ऑप्टिकल फाइबर का सिद्धांत आधारित है, यानी कि प्रकाश तंतु का सिद्धांत आधारित होता है विवर्तन पर, अपवर्तन पर, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर या डी है व्यतिकरण पर। तो ऑप्टिकल फाइबर जो होता है वह पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित रहता है, यानी कि टी आई आर पर, total internal reflection T I R पर आधारित रहता है। और बात करें विवर्तन की तो विवर्तन में क्या होता है, जब प्रकाश की किरणें किसी सतह से गुजरता है तो यह किसी तीक्ष्ण किनारों से होकर आंशिक रूप से मुड़ जाने की प्रक्रिया विवर्तन कहलाता है। और अपवर्तन में क्या होता है, जब कांच की स्लेब में जब छड़ी को डुबाया जाता है या टेढ़ा महसूस होता है तो उस समय अपवर्तन क्रिया होती है। और महत्वपूर्ण उदाहरण अपवर्तन की क्या होता है, तारों का टिमटिमाना, यह अपवर्तन का उदाहरण होता है। और बात करें व्यतिकरण की तो व्यतिकरण में जो चिड़िया का रंग हमें लाल, पीला या नीला दिखाई देती है वह चिड़िया वह व्यतिकरण के कारण ही संभव हो पाता है। और पतले फिल्म के रंग का ही व्यतिकरण उदाहरण होता है, याद रखिएगा। यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब मृग मरीचिका मृग मरीचिका की घटना पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर ही आधारित रहता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि दीर्घ दृष्टि दोष में उपयुक्त लेंस होता है अवतल, उत्तल, समतल, बेलनाकार।
तो दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, इसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है, बल्कि नज़दीक की वस्तुएं स्पष्ट स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। दीर्घ दृष्टि दोष कहलाता है और इसे दूर करने के लिए उत्तल लेंस का व्यवहार किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें निकट दृष्टि दोष की, तो निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, इसमें नज़दीक की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है, बल्कि दूर दूर की नहीं। निकट दृष्टि दोष कहलाता है और निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। और ज़्यादा दूरदर्शिता में बाईफोकल लेंस का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि समरूप विद्युत क्षेत्र वाई अक्ष के दिशा में विद्यमान है तो समविभव क्या होगा। जब वाई अक्ष में कहेगा तो देखिए क्या क्या होता है, एक्स वाई और जेड हो जाएगा। जब एक्स में कहेगा तो समविभव वाई जेड हो जाएगा, वाई जेड। जब वाई में कहेगा तब यह हो जाएगा जेड और एक्स। जिसका कहेगा वह बराबर के पहले रहेगा और जो नहीं रहेगा वह बराबर के बाद रहेगा, तो एक्स जेड हो जाएगा। अगर जब जेड कहेगा तो एक्स और वाई हो जाएगा। तो प्रश्न में पूछा गया है कि एक्स अक्ष के दिशा में विद्यमान है तो समविभव क्या हो जाएगा, तो वाई अक्ष के पूछा है तो एक्स और जेड हो जाएगा। तो देखें किस ऑप्शन में है एक्स और जेड, तो ऑप्शन नंबर बी में इसका राइट आंसर हो जाएगा। और एक्स वाई जो है यह जेड अक्ष के दिशा में विद्यमान होगा तब, और यह जो है ये एक्स अक्ष की दिशा में विद्यमान रहेगा तब इसका समविभव होगा। अगर सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि एक पतले फिल्म के रंग का कारण क्या होता है, तो हम पहले ही बता चुके थे कि व्यतिकरण के उदाहरण रहता है। एक पतले फिल्म के रंग का जो कारण होता है वह व्यतिकरण के कारण ही संभव हो पाता है। और विवर्तन को जानते ही हैं, जब प्रकाश की किरण किसी माध्यम से गुजरती है तो वह तीक्ष्ण किनारों से होकर आंशिक रूप से मुड़ जाने की प्रक्रिया विवर्तन कहलाता है। और वर्ण विक्षेपण में क्या होता है, जब प्रकाश की किरणें किसी पारदर्शी माध्यम से गुजरता है तो वह सात अवयवी रंग में विभक्त हो जाता है, जिसे ही वर्ण विक्षेपण कहते हैं। और प्रकीर्णन में आकाश का रंग का नीला दिखाई देना यह प्रकीर्णन का उदाहरण रहता होता है, याद रखेगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ प्रश्न है सेवन नंबर कि निम्नलिखित में कौन मौलिक कण नहीं है, यानी कि मूल कण कौन सा इसमें से नहीं है, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और अल्फा कण। तो मौलिक कण ये तो सभी को मालूम होगा कि अल्फा कण यह मौलिक कण नहीं होता है, यानी कि option number A sorry D इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और नाभिक में जो पाया जाता है, नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, आठ नंबर प्रश्न आपके सामने है कि प्रकाश का वेग महत्तम होता है हवा में, शीशा में, निर्वात में या पानी में। तो सबसे पहले बताना चाहते हैं प्रकाश की चाल जो होता है वह तीन, तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। प्रकाश की चाल तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड। और जो प्रकाश की महत्तम वेग जो होता है हवा में तो होता नहीं, शीशा में भी नहीं होता है और पानी भी में भी नहीं होता है। निर्वात में इसकी वेग अधिकतम रहता है, सबसे अधिक निर्वात में ही इसकी वेग होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, सभी हमारे बोर्ड एग्जाम में पाँच से छः बार अब तक पूछे जा चुके हैं। तो इन सभी प्रश्नों को एक कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से ही बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। और यहाँ प्रश्न है कि टीवी प्रसारण के लिए निम्नलिखित में कौन मात्रक सही है? बताना है टीवी प्रसारण के लिए निम्नलिखित में कौन मात्रक सही है। तीस हर्ट्ज से तीन सौ हर्ट्ज, तीस किलो हर्ट्ज से तीन सौ किलो हर्ट्ज, तीस मेगा हर्ट्ज से तीन सौ मेगा हर्ट्ज और डी है तीस गीगा हर्ट्ज से तीन सौ गीगा हर्ट्ज। तो इसके लिए टीवी के लिए क्या होता है, तीस मेगा हर्ट्ज से तीन सौ मेगा हर्ट्ज होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका, इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखेगा। और ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा और इस बीस प्रश्नों में से ही आपको कितना प्रश्न जो है आपको पहले से मालूम थे, ये ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि हीरा का अपवर्तनांक करीब होता है, ये तो सभी को मालूम होगा कि हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है। एक तो होता नहीं है और एक दशमलव पाँच ये भी नहीं होता है, चार दशमलव चार एक चार ये भी नहीं होता है। तो हीरा का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो इसका मान होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रकृति में सबसे अधिक हीरा का ही अपवर्तनांक होता है, याद रखेगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्न में सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी होती है? पराबैंगनी किरण, गामा किरणें, बीटा किरणें या अल्फा किरणें। तो सबसे अधिक जो भेदन क्षमता होती है किसी भी प्लेट को या छेद कर सकती है वह गामा किरणों में ही संभव हो पाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हों तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से आपकी सेशन महत्वपूर्ण आते रहेंगे और ताकि बोर्ड एग्जाम में आप 90 परसेंट या 95 परसेंट जरूर लाएंगे, ये पूरे हमारा विश्वास है आप पर।
और यहाँ पे प्रश्न है कि कोबाल्ट है प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय और डी है कोई नहीं। तो कोबाल्ट जो होता है वह लोह चुंबकीय पदार्थ होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें लौह चुंबकीय पदार्थ में, तो लौह चुंबकीय में पदार्थ में तीन ही महत्वपूर्ण होता है, कोबाल्ट, लोहा एफी और निकिल। तीनों में से एक आपके बोर्ड एग्जाम में सेम टू सेम रहने वाले हैं। और अनुचुंबकीय में क्या होता है, अनुचुंबकीय में इसमें प्लेटिनम, प्लेटिनम हम बता देते हैं, बोलकर बता देते हैं अनुचुंबकीय के उदाहरण, प्लेटिनम हो जाएगा, मैंगनीज हो जाएगा, ऑस्मियम हो जाएगा। और अनुचुंबकीय में ये बताया, प्रतिचुंबकीय में क्या होता है, इसमें एंटीमनी, चांदी, तांबा जैसे पदार्थ रहते हैं और, और भी पदार्थ रहते हैं महत्वपूर्ण, जो जास्ता है, सीसा है, याद रखेगा, प्रतिचुंबकीय हो जाएगा। और लौह चुंबकीय में तीन ही महत्वपूर्ण होते हैं, याद रखेगा, तीनों में से एक आपके बोर्ड एग्जाम में सेम टू सेम रहने वाले हैं। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच या के डब्ल्यू एच रखेगा या तो एक किलोवाट घंटा लिखेगा, यानी कि दोनों सही है। किलोवाट घंटा किसका मात्रक है, तो ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक होता है किलोवाट घंटा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें शक्ति का, तो शक्ति का सभी को मालूम होगा कि शक्ति का वाट होता है जिसे डब्ल्यू से सूचित करते हैं, और बल आघूर्ण का जो मात्रक होता है या न्यूटन मीटर होता है। और जो बल आघूर्ण होता है यह सदिश राशि भी होता है, याद रखिएगा। इसका मात्रक न्यूटन मीटर हो जाएगा, ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक के किलोवाट घंटा और शक्ति का वाट हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये न्यूमेरिकल से सवाल है, आपको बताते हैं बहुत ही अच्छे से ताकि आप कभी इसको भूल नहीं पाएंगे। तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है, यानी कि तीन संधारित्र है जिनके प्रत्येक की धारिता सी है, याद रखिएगा। यह जो है श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, तो उनकी तुल्य धारिता यानी कि सी का, ओनली सी का मान ज्ञात करना है। तो तुल्य धारिता ज्ञात करने के लिए क्या होता है श्रेणी क्रम में वन बाई सी, ये श्रेणी क्रम का सूत्र होता है, तो one by C plus one by C plus one by C. One by C इसलिए लिखे हैं क्योंकि प्रत्येक की धारिता सी है, तो इसलिए हम तीनों संधारित्र की धारिता ओनली सी ही लिए हैं। तो इसको जब हम बाटा का जोड़ करेंगे तो यहाँ पे तीनों का मान समान है तो ओनली सी ही हो जाएगा। और जब बाटा का जोड़ करेंगे तो ये वन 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 जो हो जाएगा वह तीन हो जाएगा, तो तीनों जोड़ जाएगा। और फिर ओनली सी का मान पूछा है, यहाँ पे सी का मान पूछा है, तो यहाँ पे जो मान आया है वन बाई सी का मान आया है Three by C, three by C आया है, ठीक। तो three by C only C का मान ज्ञात करना है तो सी बराबर हो जाएगा, ये सी ऊपर जाएगा तो आ जाएगा सी अपन तीन। तो देखेंगे सी अपन तीन किस ऑप्शन में है, यहाँ पे आप देखिएगा सी तीन अपन सी आया था तो ओनली सी का मान ज्ञात करना है तो सी बराबर हो जाएगा, ये सी ऊपर जाएगा तो सी अपन थ्री, इस प्रकार से आप ज्ञात कर सकते हैं सी अपन थ्री। तो देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी में इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात कहता अगर समांतर क्रम में कहता इसे जोड़ने के लिए समानांतर क्रम में, तो समानांतर क्रम में क्या होता है, इसमें तीनों जुड़ जाता है, तो सी बराबर होता है C one, C one plus C two plus C three, तो तीनों जब जुड़ता तो यह थ्री सी हो जाता। याद रखिएगा ये समांतर क्रम के लिए है और ये जो आया है आंसर ये श्रेणी क्रम के लिए हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये जो काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है आपके सामने कि धातुओं का परावैद्युतांक यानी कि ई आर होता है, तो जब धातु कहेगा तो धातुओं का परावैद्युतांक अनंत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर धातु के जगह पर अगर कहता किसी विद्युतरोधी माध्यम का परावैद्युतांक अगर कहता किसी विद्युतरोधी माध्यम के लिए, तो उसके लिए एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे प्रश्न में पूछा गया है धातुओं का परावैद्युतांक जो होता है वह अनंत होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है प्रकाश के कणिका सिद्धांत के प्रतिपादक थे हाइगेंस, न्यूटन, फ्रेनेल, मैक्सवेल। तो प्रकाश के कणिका सिद्धांत के प्रतिपादक न्यूटन को माना जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लाइक करते हैं तो ही आप हमको बुझाता है कि आपको ये सेशन बहुत ही अच्छी लगी। और यहाँ पूछा है कि बेसिक गेट होते हैं, मूल गेट होते हैं, इससे रिलेटेड आपको पाँच से छः प्रश्न अभी ही मालूम चल जाएंगे। बेसिक गेट होते हैं एंड, नेंड, नॉर और नॉट और एंड और नॉट. तो बेसिक गेट जो होते हैं एंड और और नॉट होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका बूलीय व्यंजक अगर कहता और गेट का जो बूलीय व्यंजक होता है ए और बी बराबर वाई, और से ही बना है नॉर, तो नॉर का बूलीय व्यंजक होता है ए और बी बार बराबर वाई। एंड, एंड के लिए बूलीय व्यंजक हो जाता है ए डॉट ए, इसको डॉट नहीं एंड ही पढ़ेंगे, ए एंड बी बराबर वाई, और एंड से ही नेंड बना है नेंड गेट, तो नेंड के लिए क्या होता है जि, जिस प्रकार नॉर पर इस पर बार चढ़ जाता है, यानी कि एन आने के बाद यहाँ पे बार चढ़ जाता है, तो उसी प्रकार से इस पर भी बार चढ़ जाएगा। तो इस प्रकार से आप ज्ञात कर सकते थे किसी भी, यानी कि तीन ही ऐसी गेट है, चार, जो हमारे बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, याद रखेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ प्रश्न है कि एक स्वस्थ मनुष्य के नेत्र की फोकस दूरी होता है, तो सभी, सभी को मालूम होगा कि स्वस्थ मनुष्य की फोकस दूरी अनंत होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर पूछता कि एक स्वस्थ मनुष्य की न्यूनतम दूरी कितनी होती है तो वह 25 सेंटीमीटर हो जाता, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आइए आज का सेकेंड लास्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। और प्रश्न है कि एक फैराडे बराबर होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ एम्पियर, छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम, छियानवे हज़ार पाँच सौ वोल्ट, छियानवे हज़ार पाँच सौ न्यूटन। तो एक फैराडे जो बराबर होता है वह छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम के बराबर होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में इसका राइट आंसर दिया हुआ है, याद रखेगा। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, ये भी हर साल हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, इन सभी प्रश्न को आप प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि प्रैक्टिस रहेगा तो आप एक भी प्रश्नोत्तर नहीं छूटेगा। कूलम बल होता है केंद्रीय बल, विद्युत बल, ए और बी दोनों, और डी है कोई नहीं। तो कूलम बल जो होता है वह केंद्रीय बल भी होता है, विद्युत बल भी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए तथा बी दोनों हो जाता है कूलम बल। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल से नए जुड़े हों तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह के महत्वपूर्ण सेशन आते रहेंगे। और लास्ट में कहना चाहते हैं कि हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.